पचास से कुछ जादा मोतियां बैठी हैं विडिवर्थ तीन तारिक को पूजन होगा चार तारिक को यहां सामोहिक आर्थी होगी सामोहिक विसर्जन होगा मुख्यमंत्री जी को आमंतुत किया गया है कि वो आर्थी करें स्वयम आके यहां कुछ लोगो सम्मानित भी करेंगे यहां कुछ लोगा अपनी बात भी रखेंगे सामोहिक भोज भी होगा चित्रगुप्त भगवान ब्रह्मा के धुत्र हैं कायصतों के पूर्वज हैं लेकिन सबही कलम जीवियों के देवता हैं हमारी माताएं नाग करन्यारें इसलिए हम लोग नाग का पूजा बहुत करते हैं। और नाग सायद ही कभी सुना होगी कायस्त को रसाय कभी। कभी नहीं। क्योंकि हमारे तो मामा लोग हैं। दो बजे से सुवायात्रा प्रारंब होगी। पांच बजे तक यहां मुर्तियां आ जाएगी। उसके बाद मुख्यमंत्री जी उसकी सामुही कार्ति करेंगे। फिर एक-एक करके मूर्ति का विश्रजिन सामगे। हर वर्ष की भाति है। पूरे पट्ना महानगर में जग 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 जहां स्थाई चित्र वहनों की बगवान की मूर्ति है। उसके अत्रिक्त पचास के करीब, पचास से कुछ ज्यादा मूर्तियां बैठी है। उन सब का विरिवर्थ तीन तारिक को पूजन होगा। चार तारिक को यहां सामुहिक आर्थी होगी। सामुहिक विसर्जन होगा। मुख्यमंत्री जी को आमंतुत किया गया है कि वह आर्थी करें सोहम आके। और मैं रमस्ता हो कि वह अवर्ष याएंगे। यह अभी लिखित कन्फर्मेशन तो नहीं आया है, लेकिन उनके कारहले से कहा गया है कि नहीं वह आपके किसी कारिकम में जाएंगे। चाहें तीन को आम या चार को आमें हमने का जिनी अब तो चार का का लिकम बड़ा हो गया है कि कूख पूरे शहर से लोग आते हैं। हम सामुई कार्ती यहां करवाएं, यहां कुछ लोगों को सम्मानित भी करेंगे, यहां कुछ लोग अपने अपनी बात भी रखेंगे, सामुईक भोज भी होगा, एक खुशी का महाल रहेगा और प्रशाशन नहीं इस बार बहुत ही सहयोग करके उपिपा करके, मंदिर का चाहधवारी का भी निर्मान करवा दिया है, और सामने घा भी तैयार करवा रहे हैं, ताकि 우리 सरदन कर सके, क्योंकि कि हम अंदर करते थे भी सर्जन लेकिन इतनी जादा मूर्थिओं का भी सर्जन ठीक से हम करने पाते थे तो उसको लोगों ने देखा कि हम बढहते चले जा रहे हैं मूर्थिया जादा बैठ रही है तो उन्होंने इस बात पर ध्यान दिया और उसके लिए हम् का मैं समझता हूँ कि सभी लोग दूर के मिल के इस काम को करें चित्रगुप्त भगवान ब्रह्मा के कुत्र हैं कायस्तों के पूर्वज हैं लेकिन सभी कलम जीवियों के देवता हैं चाहे वो किसी जाती के हों किसी भी राजरी के हों किसी धर्म और संपदाय के भी हों चाहे मुसलमान और कृष्टियन भी हों उससे कोई दिकत नहीं है यदी कलम उन्होंने पकड़ा है और विशेश कर जो न्याय के कारे में है जो जुजुश्यरी में है या नाय दिलाने के कारे में है वकालत में है अकाउंटेंसी में है लिखा पढ़ी खासा वही में है और आज के दिन में जो कंप्यूटर की हाई टेक्निक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में है वो समी चित्रगुष्पगवान के आराध उनके भक्त हैं चित्रगुष्पगवान के पास में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस था जो लाखो करोडो प्राणियों के मन में दिमाग में क्या चल रहा है वो क्या कर रहे है इस पर ध्यान रखते थे भाई जब स्विष्टी की रचना हुई तो कुछी वर्षों के बाद यम्राज पहुंच गए ब्रह्मा जी के पास कि महाराज ये काम हम से मत करवाई आपने स्वर्ग नरख का निर्मान तो कर दिया बहुत बढ़िया काम किया है हम से ये काम मत करवाई नहीं तो हम नरख में चले जाएंगे उनने का क्यों क्या बात है कहा कि मैं जो व्यक्ति आता है जो प्राणी जो भी कहता है उसकी बात पर विश्वास करके नरख को स्वर्ग में भेज देता हूं लेकिन बात में पता चलता है कि बहुत सारे पापी द्यविशारी दुराचारी लोग भी स्वर्ग में चले जा रहे हैं और बहुत सारे तो इस तरह से तो मैं ही नरख में चला जाओंगा। तो ब्रमा जी ने कहा है बात तुम्हारी सही है लेकिन इसके लिए हमको किसी का ऐसा निर्मान करना पड़ेगा जो एक काम कर सके। तो कुछ दिन रुख जाओ हम थोड़ा ध्यान करते हैं। तो प्रद्धे चला ज्यारा लगात वर्ष दस वर्ष ग्यार हज्यार वर्ष, दस वर्ष सहस्तानी, दस वर्ष सहतानी, यानि दस सहस्तर वर्ष, यानि दस हज्यार वर्ष, दस वर्ष सहतानी, यानि दस सो वर्ष, दस सहस्त्रवर्ष और दस सहवर्ष मिला के 11000 साल की तपस्या की उनने, आख खोला तो थित्व, वगवान खड़े थे, उनने काया महाराज आप कोन है, उनने का मैं आप ही का पुत्र हूँ, आप ही के काया से उत्पन्न हुआ हूँ, आप ही ने मुझे बुलाया है, हम तो यहां आपके आदेश के लिए आप बताईए क्या करना है, तो कहा गया, तो बर्मा जी ने कहा कि बहुत अच्छा, मेरी इच्छा पूरी हुई, आप आ गये हैं, आपको बहुत महत्तुपूर्ण काम देंगे, तो तित्गु बर्मा ने कहा कि चलो यह भी ठीक है, तो हमारे जो पूर्वज हैं, जितने भी हैं, शिवास्तो हैं, अंबस्त है, करन है, अस्थाना है, माथून है, सक्सेना है, हमारी माताएं नाग कर्ण्या हैं, इसलिए हम लोग नाग का पूजा बहुत करते हैं, और नाग सायद ही कभी सुना होगी कायस्त को रसाय कभी, कभी अख़ने तो मामा लोग हैं. तो इसलिए हम लोग भी प्रानाम करते हैं उनको, भी हम लोग वापर कृपा रक्षते हैं. इस वर सब्सक्रल्टी दिसर्जन के क्या सिस्टम है? इस वर सिस्टम क्या है? वही पहले वहां मूर्टी आएगा तरह निसजें डगा के आहरी मूर्टियां सहारे सदंन् היाट सक्षाथ को केई नहीं दो बजे से शुवायात्रा प्राडळ होगी, पांच बजे मूरटीया आजाएगी हैंगी उसके बाद मुख्यमंत्री जी उसकी सामोही कार्थी करेंगे फिर एक एक करके मूर्ती का विश्रजन सांपूर जेते हैं